प्रधानमंत्री कारयाले में राज्यमंत्री डॉक्टर चतेंदर सिंग ने प्रधानमंत्री व्यानेद्र मोधी को लोकतंत्र के सच्चे सार का प्रतीव कराग देती हुई कहा है कि उन्होंने एक ऐसे लोकतंत के स्थापना की है जहां एक विनम्र पृष्ट भूमी का आम आदमी भी अपनी योगिता वो जन्ता के समर्थन से देश के उच्चतम स्थर तक पहुन सकता है उधुपुर के मनवाल में रविवार को भाजपा कारेकरताओं की एक पैठब को सम्भोधित करते हुए डॉक्टर जितेंदस सिंग ने कहा कि लोकतंत्र का असली साथ यही है कि जब किसी घर में बच्चा हो तो उसकी मा को भी ये विश्वास हो कि उसके बच्चे के पास भी देश के शीर शिस्थल पर पहुँचने का अफसर है फिर चाहे वो किसी भी समाचिक व आर्थिक स्तेती से संभदित क्यों ना हो डॉक्टर जितेंदस सिंग ने कहा कि मोधी ने ऐसा स्तापित किया है कि अगर योकिता है तो कुछ भी हासल किया जा सकता है इसके साथ ही मोधी के प्रधानमंत्री बनने से केंद्र में पीडियों के परिवारिक शासन का भी अंध हुआ मोधी सिरकार के आठ साल के कारेकाल का उलेख करते हुए डॉक्टर जितेंदस सिंग ने कहा कि भाजपा ने छे दश्कों के संगर्ष के बाद सत्ता हासल की और अपने आठ साल के कारेकाल में प्रधानमंत्री नरेंडर मोधी ने समाज के वंचित वर्गों के लाप के लिए कई जन कल्यान कारे योजनाय लागू की ताकि समाज के हर वर्ग तक विकास पहंच सके डॉक्टर चतिन्द सिंग ने इस मौके पर मोधी सरकार के 8 साल के कारेकाल में उनके संस्ति शेत्र उधुपुर कठवा डोडा में हुए विकास कारेों का भी उलेक किया